शुरू करेंगे आपकी सिक्स क्लास का चैप्टर नंबर वन मैथ्स का, ठीक है? तो अब आपका सिक्स क्लास का जो चैप्टर नंबर वन है मैथ्स का, इसका क्या नाम है? नोइंग आवर नंबर्स, यानी नंबरों के बारे में जानना। इसको मैं इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में अलग अलग बनाऊंगी। फिलहाल मैं इंग्लिश मीडियम में बना रही हूँ। हर चैप्टर को अलग अलग एक्सरसाइज में बनाया जाएगा, आंसर्स के साथ आपको दिखाया जाएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आए और आप आंसर्स भी कर सकें, ठीक है। तो जब भी आपका कोई चैप्टर शुरू होता है, तो जब वो शुरू होता है तो उसमें कुछ इंट्रोडक्शन आपको दिया जाता है और कुछ चीज़ें आपको बेसिक रिवाइज़ कराई जाती है जो आपके पिछली क्लास से रिलेटेड होती है, ठीक है। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ये सब मैं आपको नहीं करवाने वाली हूँ। क्यों? क्योंकि ये आपको स्कूल में भी नहीं करवाई जाती हैं और ये आपको खुद करना चाहिए, ठीक है। जैसे अभी आपको ये ट्राई दीज दिए गए हैं, ये आपकी कोई एक्सरसाइज नहीं है, ये आपको पिछली चीज़ें रिवाइज़ की जा रही हैं, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ कर सकते हैं आसानी से। जैसे यहाँ आपको दिया गया है कि जो आपको ये डिजिट दी गए हैं ना, इनको यूज़ करके आपको चार सबसे छोटे और चार सबसे बड़े नंबर बनाने हैं, ठीक है। अब हम कैसे करते हैं, छोटे डिजिट के अगर हमें नंबर बनाने हैं तो हम छोटे से बड़ा लिखते हैं, टू फोर सेवन एट। अब इन चार डिजिट से इससे छोटा कोई नंबर नहीं बन सकता। अगर बड़ा नंबर बनाना है तो इस तरह से हम इसको ऐसे कर लेंगे, बड़े से छोटा लिख देंगे। अब इसका कोई नंबर नहीं बन सकता, ठीक है। ये आप लोगों ने सब फिफ्थ क्लास में किया हुआ है, आप लोग करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। अब हम चलते हैं आपकी एक्सरसाइज के ऊपर, यानी कि अब क्या होता है, हर चैप्टर में आपकी कुछ ना कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको दो डेफिनेशंस दी गई हैं, ये मैं आपको पढ़ा देती हूँ, असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। उम्मीद करती हूँ आपने पढ़ रखा होगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ रखा है तो मैं आपको समझाती हूँ। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है जीने का चढ़ना, यानी छोटे से बड़ा, one two three four five six, ये होता है असेंडिंग ऑर्डर, यानी जीने से चढ़ना, धीरे धीरे आप ऊपर चढ़ रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें डिसेंडिंग ऑर्डर, तो डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है जीने से उतरना, यानी बड़े से छोटे की तरफ आना, यानी फाइव फिर फोर फिर थ्री फिर टू फिर वन फिर ज़ीरो, ठीक है। तो असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं बढ़ते क्रम को, डिसेंडिंग ऑर्डर कहते हैं घटते क्रम को। तो इस तरह से आपके एक्सरसाइज ट्राई दीज वगैरह होते हैं, एग्जाम्पल्स होते हैं, और उसके बाद एंड में जाके आपकी एक्सरसाइज आती है। और हर चैप्टर में आपकी एक, दो या तीन एक्सरसाइजेज होती हैं जो कि आपको करना होती है। अब अगर हम देखें तो ये सारी चीज़ें जो भी आपको दिख रही हैं, ये आपके सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, आपको हिंट दिए जाती है समझाने के लिए कि अगर आप कहीं फंसें तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, इंटरनेशनल नंबर कैसे होते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ आपको समझाने के लिए दी गई हैं। अब आपकी ये शुरू होती है मेन एक्सरसाइज। तो अब आपकी ये जो वीडियो है मेन, ये मैं आपको 1.1 एक्सरसाइज पे ही बना रही हूँ। जैसे अब आपका चैप्टर वन होता है तो चैप्टर वन में हर जगह वन रहेगा, एक्सरसाइज जो है वो point two, point three, point four, point five जो भी है वो बदलती रहेंगी, ठीक है। ऐसे जब हम चैप्टर टू शुरू करेंगे तो यहाँ पे एक्सरसाइज क्या रहेगी, Two point one, two point two, two point three, ठीक है। तो आपको जो मेनली करना होता है या जो आपको एग्जाम्स में आता है वो ये चीज़ आती है, एक्सरसाइजेज आती हैं, ठीक। अब यहाँ आपको पहली एक्सरसाइज में पहला question fill in the blanks का दिया गया है, दूसरे क्वेश्चन में आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, ये देखिए सेंटेंस टाइप का दिया गया है जिसको आपको न्यूमेरिकल लिखना है, ठीक है। इसी तरह से आपको दिया गया। अब एक काम करते हैं, चार क्वेश्चन है पहले एक्सरसाइज में, इन चारों को पढ़ेंगे, इनके आंसर्स को जानेंगे और वीडियो को फिनिश करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 1.2 के ऊपर डिस्कशन करेंगे, ठीक। चलिए तो पहली एक्सरसाइज यानी 1.1 जो है इसके पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे क्वेश्चन को समझ के वीडियो फिनिश करते हैं। अब देखिए यहाँ आपको पहला क्वेश्चन लिखा है फिल इन द ब्लैंक्स। अब आपसे कहा जाता है एक लाख, एक लाख रुपए में अगर हमसे कहा जाए कि हम आपको एक लाख रुपए दे रहे हैं तो एक लाख रुपए में दस दस हज़ार की कितनी गड्डियाँ होंगी, अब आपको बताना है। तो देखिए इसमें हमारी दस दस हज़ार की दस गड्डियाँ होंगी। कैसे? एक हज़ार में एक गड्डी में दस हज़ार हुए, ठीक। तो ऐसी एक गड्डी में दस हज़ार हुए, दूसरी गड्डी में दस हज़ार हुए, तो दस और दस कितने हो गए, बीस हज़ार। फिर ऐसी अगर हम दस गड्डियाँ लेते हैं तो बीस हज़ार, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी और उसके बाद जो लास्ट की गड्डी होगी वो हमारे कितना हो गया, एक लाख। तो इसके अंदर सिंपल आंसर क्या आएगा, दस। कि अगर हमसे कहा जाए कि आपको एक लाख रुपया देना है, आप हमें दस दस हज़ार की गड्डी बना के देंगे तो हमें कितनी गड्डियाँ चाहिए, तो आप लिख देंगे दस, ठीक है। दूसरा आपको क्वेश्चन लिखा है एक मिलियन। अब एक मिलियन में कितने होते हैं, तो एक मिलियन में हंड्रेड थाउजेंड भी दस ही गड्डियाँ होंगी, ठीक है। एक मिलियन का मतलब भी होता है लाख, ठीक। इसी तरह से करोड़, अब एक करोड़ में कितने लाख के चाहिए, अगर हम कहें एक करोड़ रुपया चाहिए हमें और आप हमें दस दस लाख की गड्डियाँ देंगे तो सिंपल इसमें भी हमें दस गड्डियाँ चाहिए। क्यों? एक गड्डी में अगर दस लाख है तो दस गड्डियों में कितने हो गए, एक लाख, दस लाख, बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, है ना। फिर उसी तरह से पचास लाख, सौ लाख, फिर उसका जैसे ही सौ लाख होंगे तो वो एक करोड़ हो जाएगा, ठीक। इसी तरह से ये आपको करना है। इन सब में आपको एक करोड़ में कितने मिलियन होंगे, तो इसमें भी आपकी दस गड्डियाँ लगेंगी, ठीक है। इसी तरह से एक मिलियन में कितने लाख होंगे, इसमें भी आपकी दस गड्डियाँ लगेंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने आपके आंसर्स को भी कर रखा है। तो देखिए ये रहे आपके आंसर। पहले में भी आपका दस आएगा, दूसरे में भी दस, तीसरे में भी दस, चौथे में भी दस और पाँचवें में भी दस। अब आगे चलते हैं। अब आपका आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो सेकंड क्वेश्चन में देखिए यहाँ लिखा है place commas correctly and write the numerals. अब आपको क्या करना है, न्यूमेरिकल्स लिखने हैं। अब आपको न्यूमरल में इसको लिखना है। कैसे लिखना है, देखिए यहाँ लिखा है seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven. तो अब आपको ये seventy three lakh seventy five thousand three hundred seven इसमें लिखना है। तो सिंपल है, आप लिख लेंगे।
कैसे लिखेंगे आपको पता है ना, ये होता है वंस, फिर होता है टेन, फिर हंड्रेड, फिर इसके बाद लगता है कॉमा, ठीक है, वन टेन हंड्रेड, फिर आता है थाउजेंड, फिर आता है टेन थाउजेंड, फिर लगता है कॉमा। तो क्या हो गया आपका, ये हो गया ones tens hundred thousand ten thousand, फिर आता है लाख, फिर आता है टेन लाख, फिर उसके बाद कॉमा लगता है, ठीक। तो अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, सेवेंटी थ्री लाख, तो सेवेंटी थ्री हमने यहाँ बना दिया। उसके बाद क्या सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो हमने सेवेंटी फाइव यहाँ बना दिया। यहाँ क्या थ्री हंड्रेड सेवन, तो थ्री हंड्रेड ज़ीरो और यहाँ सेवन, ठीक है। क्यों? क्योंकि टेंस की जगह पे कोई डिजिट नहीं था, थ्री हंड्रेड सेवन, इसलिए हमने थ्री हंड्रेड सेवन लिखा, ठीक है। तो इस तरह से ये आपको लिखना है। अब ऐसे देखिए यहाँ लिखा है nine crore five lakh forty one. Simple, हम फिर से यहाँ पे डैश बना लेंगे, one ten hundred comma ten hundred thousand ten thousand comma lakh ten lakh comma crore ten crore, ऐसे ही होता है। अब देखिए ये नाइन करोड़ है तो नाइन करोड़ यहाँ आ जाएगा, क्योंकि नाइनटीन या नाइन्टी वन ऐसे दो डिजिट नहीं है ना, एक ही है, तो हम यहाँ से शुरू करेंगे। उसके बाद क्या है फाइव लाख, तो फाइव लाख है, तो फिफ्टी लाख तो है नहीं, तो इसलिए हम यहाँ ज़ीरो बनाएंगे, हम यहाँ लिखेंगे फाइव लाख, ठीक है। उसके बाद थाउजेंड की जगह पे कुछ भी नहीं है तो हम थाउजेंड की जगह पे ज़ीरो रख देंगे। फिर आपका हंड्रेड की जगह पे भी कुछ नहीं है तो हम हंड्रेड की जगह पे भी ज़ीरो रख देंगे। फिर है फोर्टी वन, तो हम यहाँ फोर्टी वन लिख देंगे। है आसान तरीका करने का, तो ऐसे आप लोग कर लेंगे। इसी तरह से तक देखिए ये मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ, वैसे तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, लेकिन ये जो डैश लगाने का तरीका है ना, ये मेरा अपना है, ताकि मैं आप लोगों को समझा सकूँ, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैम यहाँ पे वंस तो है नहीं, मैम यहाँ टेंस तो है नहीं, हम क्या करें, हम कहाँ लिखें इसको। या मान लीजिए बच्चे डायरेक्ट लिखते चले जाते हैं, जो नंबर है फिर वो कम हो जाते हैं। तो इसलिए हमने आपको ये, आपको ये एक ट्रिक बताई है कि आप सबसे पहले one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore ten crore, बस यहीं तक आता है, इससे ऊपर आपका नहीं आता है। तो आप करेंगे पहले में तीन होते हैं, बाकी सब में दो चलते हैं, ठीक है। ये इन, ये आपकी इंडियन लैंग्वेज है। अगर हम इंडियन सिस्टम करें तो, अगर इंटरनेशनल सिस्टम करते हैं तो उसमें हमेशा थ्री थ्री ही चलते हैं, यानी जैसे ये थ्री है ऐसे ये भी थ्री होंगे, ये भी थ्री होंगे और ये भी थ्री होंगे, ठीक है। चलिए खैर, अभी हम लोग किस पे पहुँच गए थे, तो अब हमारा देखिए दूसरा पॉइंट आता है। अब यहाँ आप ये वाला देखिए, तो यहाँ आपका क्या लिखा है सेवन करोड़, तो सेवन करोड़ तो सेवन यहाँ आ जाएगा। हम्म, फिफ्टी टू लाख तो फिफ्टी टू लाख यहाँ आ गया। फिर ट्वेंटी वन थाउजेंड तो ट्वेंटी वन थाउजेंड यहाँ आ गया। फिर आएगा थ्री हंड्रेड टू, तो फिर ये थ्री हंड्रेड ये टू। अब थ्री हंड्रेड ट्वेल्व होता है, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन होता तो बात अलग थी, यहाँ थ्री हंड्रेड टू है। अब देखिए ऐसे ही आपका यहाँ नेक्स्ट आपको दिया गया है फिफ्टी एट मिलियन, ठीक है, four hundred twenty three thousand two hundred two.
ठीक है, अब क्या होता है, ये आपकी ये जो दोनों दिए गए हैं ना, नहीं दूसरा वाला नहीं, ये वाला खाली फोर्थ जो है आपका, ये आपको इंटरनेशनल लैंग्वेज में दिया गया है। ठीक, अब इंटरनेशनल लैंग्वेज में क्या होता है, देखिए ऐसा होता है वंस, टेंस, हंड्रेड। ठीक है, उसके बाद हमारा क्या होता है, यहाँ होता है थाउजेंड, टेन थाउजेंड, है ना। लेकिन इनका ऐसा नहीं होता, इनका ऐसा होता है four hundred twenty two thousand. ठीक है, उसके बाद फिर इसी तरह से मतलब यहाँ पे तीन डिजिट लेते हैं, इसमें भी हंड्रेड आएगा, ये डिजिट के साथ हंड्रेड लेंगे और ये फोर्टी टू रहेगा एक साथ, मतलब मिला लेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर यहाँ पे ऐसे ही तीन डिजिट आएंगे। ठीक है, तो इस तरह से अब ये लोग करते हैं तो थ्री डिजिट्स में हो जाता है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ जो लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप देख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ये आपको सारे करा दिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड, अब देखिए ये फोर्थ है जैसे, तो आप देख पा रहे हैं इसमें किस तरह से तीन तीन डिजिट्स है। अब ये अलग बात है यहाँ पे दो है, क्यों, क्योंकि तीसरी डिजिट इन्होंने दी नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आपका फिफ्टी एट, ये क्या हो जाएगा फिफ्टी एट मिलियन, फिर क्या होगा four hundred twenty three thousand और ये क्या हो जाएगा टू हंड्रेड टू। अब आप ज़रा ऊपर देखिए तो देखिए यही लिखा हुआ है fifty eight hundred mil fifty eight million. ठीक है, फिर क्या आएगा four hundred twenty three thousand, देखिए है वही बात, और उसके बाद टू हंड्रेड टू। तो इस तरह से ये आपकी इंटरनेशनल लैंग्वेज होती है। फिर ये आपका दोबारा से ये आपका आपकी हिंदुस्तानी यानी इंटरनेशनल जो सिस्टम है ये उसकी बात है। तो फिर आप इसको कर लेंगे वैसे ही one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh और इसके अकॉर्डिंग कर लेंगे तो ट्वेंटी थ्री लाख हो जाएगा यहाँ पे। फिर आपका थर्टी थाउजेंड हो जाएगा, तो ये देखिए थर्टी थाउजेंड हो गया और लास्ट पे टेन है तो यहाँ हंड्रेड की जगह पे ज़ीरो आ जाएगा और ये टेन हो जाएगा। ठीक है ना, तो इस तरह से आप इसे आसानी से कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आगे, तो देखिए यहाँ आपको जो थर्ड क्वेश्चन दिया गया है इसमें आपको क्या करना है, नंबर्स को नंबर नेम के अकॉर्डिंग लिखना है इंडियन सिस्टम में। ठीक है, इंडियन सिस्टम का मतलब क्या है कि आप इसको तीन तीन में कॉमा लगा के डिवाइड करेंगे, ओ सॉरी दो दो में कॉमा लगा के डिवाइड करेंगे और उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे। इंडियन सिस्टम में क्या होता है, ones tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, ये ऐसे चलते हैं। ठीक है, इंटरनेशनल की अगर हम बात करें तो ऐसा होता है वन टेन हंड्रेड, फिर ये दो मिलके बनते हैं थाउजेंड और ये फिर हंड्रेड रहता है, फिर ये दो मिलके बनते हैं आपके मिलियंस। ठीक है, तो इस तरह से थोड़ा सा सिस्टम में चेंज है, क्योंकि आपका ये वाला क्वेश्चन देखिए इसमें आपको इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग लिखनी है। ठीक, तो चलिए इसको हम लोग डायरेक्ट आंसर शीट में समझते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो अब देखिए अगर हम बात करें इंडियन सिस्टम की, तो देखिए आप इसको कैसे करेंगे, जैसे अभी मैंने बताया, तो आप क्या लिखेंगे इसको one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, तो आप लिखेंगे eight crore seventy five lakh ninety five thousand seven hundred sixty two. ठीक, ऐसे अब इसे काउंट करिए one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, तो क्या हो जाएगा eighty five lakh forty six thousand two hundred eighty three.
क्लियर है? उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखें तो फिर क्या है? One ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore. तो आप क्या लिखेंगे? नाइन करोड़ नाइन्टी नाइन लाख, फिर क्या आ जाएगा लास्ट में? फोर्टी सिक्स। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ थाउजेंड की जगह पे ज़ीरो ज़ीरो है तो हम नहीं लिखेंगे, हंड्रेड की जगह पे भी ज़ीरो है इसलिए हम उसे भी छोड़ देंगे, तो डायरेक्ट लिख देंगे। ठीक, अब ऐसे देखिए one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, तो आप क्या लिखेंगे? Nine crore eighty four lakh thirty two thousand, फिर क्या आएगा? सेवन हंड्रेड वन, तो देखिए सेवन हंड्रेड वन है ना आसान। ऐसी अब हम बात करें इंटरनेशनल लैंग्वेज की अगर, तो देखिए यहाँ क्या होता है? वन टेन हंड्रेड, फिर क्या होता है? फिर ये होता है थाउजेंड टेन थाउजेंड और हंड्रेड, फिर ये क्या होता है आपका मिलियन। अब देखिए आप इसे कैसे लिखेंगे, इसे आप लिखेंगे सेवेंटी एट मिलियन, फिर होगा nine hundred twenty one thousand, तो देखिए nine hundred twenty one thousand, उसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा? नाइन्टी टू। ठीक है, लास्ट के थ्री डिजिट्स तो बिल्कुल हमारे जैसे रहते हैं, लेकिन आगे के जो बाकी डिजिट बढ़ते जाते हैं उनमें मिलियन, ट्रिलियन, बिलियन ही आ जाता है। ठीक है, तो जैसे आपने सुना होगा मेरे पास वन बिलियन पाउंड्स है, या मेरे पास टू बिलियन पाउंड्स है, या उनके पास थ्री ट्रिलियंस पाउंड्स है, या इस तरह से आपने सुना होगा यूरो पे और डॉलर पे। क्यों? क्योंकि ये इंटरनेशनल लैंग्वेज होती है। ठीक है, अब देखिए इसको आप करेंगे तो आप फिर इसको क्या लिखेंगे बताइए जल्दी से। ये हो जाएगा सेवन मिलियन, फिर हो जाएगा four hundred fifty two thousand, इसी तरह से क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड एटी थ्री। ये देखिए है ना आसान, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। यहाँ मैंने आपको सारे आंसर्स दिखा भी दिए हैं, समझा भी दिए हैं, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में भी आ गए होंगे। अब इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज यानी जो आपकी 1.2 एक्सरसाइज है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching.